नमस्कार दोस्तों, RG Studio चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम राहुल है, मैं एक अध्यापक हूँ। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको उत्तराखंड राज्य की आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए 26 अति महत्वपूर्ण प्रश्न बताऊंगा, 26 वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा। उत्तराखंड की आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं जैसे कि UK SSC, UBTER, UKPSC की जो पेपर होते हैं ग्रुप सी के एग्जाम के लिए, और लोअर अपर पीसीएस आदि एग्जाम्स के लिए जो वीडियोज होते हैं, जो आदि एग्जाम्स के लिए जो पेपर होते हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही अधिक लाभदायक होगा। मैं आपको बता दूं, मैं अपने चैनल RG Studio में जो अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं जैसे कि Uttarakhand group C, Uttarakhand lower upper PCS, SSC, bank, railway, IAS, PCS आदि एग्जाम्स के लिए वीडियोज अपलोड करता हूं। और जो नई अपडेट आती हैं प्राइवेट, गवर्नमेंट और पब्लिक सेक्टर फॉर्म के लिए, जॉब्स और एडमिशन्स के लिए, उनके लिए वीडियोस बनाता हूं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल RG Studio को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य ऑन कर लें ताकि आपको मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। इस वीडियो में मैं आपको उत्तराखंड राज्य की आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए सामान्य ज्ञान के अति महत्वपूर्ण 26 प्रश्न बताने जा रहा हूँ। प्रश्न एक, आदि शंकराचार्य ने कब केदारनाथ तीर्थ में देह त्याग किया था? आदि शंकराचार्य ने कब केदारनाथ तीर्थ में देह त्याग किया था? इसका उत्तर है 820 ईस्वी में। आदि शंकराचार्य ने 820 ईस्वी में केदारनाथ तीर्थ में देह त्याग किया था। प्रश्न दो, कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक अमोघभूति था। इसका उत्तर है अमोघभूति। प्रश्न तीन, दुष्यंत और शकुंतला का प्रेम प्रसंग जुड़ा है। दुष्यंत और शकुंतला का प्रेम प्रसंग कहाँ से जुड़ा है? कण्वाश्रम से। प्रश्न चार, वर्तमान गढ़वाल क्षेत्र हेतु गढ़वाल नाम कब अस्तित्व में आया? इसका उत्तर है 1515 ईस्वी में। तो वर्तमान गढ़वाल हेतु गढ़वाल नाम 1515 ईस्वी में अस्तित्व में आया। प्रश्न पाँच, अंग्रेजों और गोरखों के मध्य संगौली की संधि कब हुई? इसका उत्तर है 1816 में। अंग्रेजों और गोरखों के मध्य संगौली की संधि 1816 में हुई थी। प्रश्न छः, गोरखों ने गढ़वाल पर पूर्ण अधिकार कब किया? इसका उत्तर है 1804 में। गोरखों ने गढ़वाल पर पूर्ण अधिकार 1804 में किया।
प्रश्न सात, टिहरी रियासत का भारत में विलय कब हुआ? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है। टिहरी रियासत का भारत में विलय कब हुआ? इसका उत्तर है उन्नीस सौ उनचास में। टिहरी रियासत का भारत में विलय उन्नीस सौ उनचास में हुआ। प्रश्न आठ, गढ़वाल के इतिहास में झांसी की रानी की संज्ञा किसे दी गई है? इसका उत्तर है तीलू रतौली को। गढ़वाल के इतिहास में झांसी की रानी की संज्ञा तीलू रतौली को दी गई है। प्रश्न नौ, नेपाल नरेश अशोक चंद ने उत्तराखंड पर कब आक्रमण कर कुछ पर्वतीय क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था? इसका उत्तर है ग्यारह सौ इक्यानवे में। नेपाल नरेश अशोक चंद ने उत्तराखंड पर ग्यारह सौ इक्यानवे में आक्रमण कर कुछ पर्वतीय क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था। प्रश्न दस, कौन नागकटी रानी के नाम से प्रसिद्ध है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़्यादातर लोगों को इसका आंसर आता है। कौन नागकटी रानी के नाम से प्रसिद्ध है? इसका उत्तर है कर्णावती। कर्णावती नागकटी रानी के नाम से प्रसिद्ध है। प्रश्न ग्यारह, कालसी देहरादून स्थित अशोककालीन शिलालेख की भाषा है? इसका उत्तर है पाली। कालसी देहरादून स्थित अशोककालीन शिलालेख की भाषा पाली है। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रश्न बारह, गोरखों ने कुमाऊं पर कब अधिकार कर लिया था? गोरखों ने कुमाऊं पर कब अधिकार कर लिया था? इसका उत्तर है सत्रह सौ नब्बे में। गोरखों ने कुमाऊं पर सत्रह सौ नब्बे में अधिकार कर लिया था। ये मैंने आपको प्रश्न तेरह बताए। प्रश्न चौदह, तैमूर लंग ने हरिद्वार पर कब आक्रमण किया था? इसका उत्तर है तेरह सौ अट्ठानवे में। तैमूर लंग ने हरिद्वार पर तेरह सौ अट्ठानवे में आक्रमण किया था। प्रश्न पंद्रह, कत्यूरी राजवंश का संस्थापक कौन था? इसका उत्तर है निम्बर देव। कत्यूरी राजवंश का संस्थापक निम्बर देव था। प्रश्न सोलह, खगमरा किले का निर्माण किसने करवाया था? इसका उत्तर है भीष्मचंद। खगमरा किले का निर्माण भीष्मचंद ने करवाया था। प्रश्न सत्रह, श्रीनगर से हटाकर टिहरी को अपनी राजधानी किसने बनाया था? इसका उत्तर है सुदर्शन शाह ने। श्रीनगर से हटाकर टिहरी को अपनी राजधानी सुदर्शन शाह ने बनाया था। प्रश्न अठारह, निम्न में से किसे अंग्रेजों ने सीएसआई की उपाधि दी थी? ए भवानी शाह को, बी प्रताप शाह को, सी कीर्ति शाह को, डी नरेंद्र शाह को। इसका उत्तर है सी कीर्ति शाह को। कीर्ति शाह को अंग्रेजों ने सीएसआई की उपाधि दी थी। प्रश्न उन्नीस, टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसके शासनकाल में हुई? इसका उत्तर है प्रताप शाह। टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत प्रताप शाह के शासनकाल में हुई। प्रश्न बीस, परमार वंश की स्थापना कनकपाल ने चांदपुरगढ़ में।
कब की थी? इसका उत्तर है आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में। प्रश्न 21, कुमाऊं क्षेत्र में भूमि निर्धारण प्रणाली शुरू की गई। इसका उत्तर है चंद्र राजाओं द्वारा। कुमाऊं क्षेत्र में भूमि निर्धारण प्रणाली किसके द्वारा शुरू की गई थी? इसका उत्तर है चंद्र राजाओं द्वारा। प्रश्न 22, प्रजामंडल की मांग को लेकर जन आंदोलन किसके काल में हुआ? इसका उत्तर है नरेंद्र शाह। प्रजामंडल की मांग को लेकर जन आंदोलन नरेंद्र शाह के काल में हुआ। प्रश्न 23, ब्रिटिश उत्तरांचल को संयुक्त प्रांत आगरा एवं अवध का अंग कब बनाया गया? इसका उत्तर है 1902 में। ब्रिटिश ब्रिटिश उत्तरांचल को संयुक्त प्रांत आगरा एवं अवध का अंग 1902 में बनाया गया। प्रश्न 24, कुमाऊं में अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? इसका उत्तर है 1912 में। कुमाऊं में अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना 1912 में हुई थी। प्रश्न 25, कोटा खर्रा आंदोलन किसके हित में था? इसका उत्तर है भूमिहीनों के। कोटा खर्रा आंदोलन भूमिहीनों के हित में था। प्रश्न 26, चनौदा सोमेश्वर अल्मोड़ा में शांतिलाल द्विवेदी के प्रयास से गांधी आश्रम की स्थापना की गई। इसका उत्तर है उन्नीस सौ सैंतीस में। चनौदा सोमेश्वर अल्मोड़ा में शांतिलाल द्विवेदी के प्रयास से गांधी आश्रम की स्थापना की गई उन्नीस सौ सैंतीस में। तो इस तरह के जो मैंने प्रश्न बताए ये विभिन्न कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण होते हैं। दोस्तों, मैं अपने चैनल RG Studio में जो अलग अलग कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं जैसे कि SSC, bank, railway, IAS, PCS और जो नई अपडेट्स आती हैं गवर्नमेंट, प्राइवेट और पब्लिक फॉर्म के लिए, उनके लिए वीडियोज़ बनाता हूँ। और मैंने N I S, D El Ed bridge course आदि के लिए भी वीडियोज़ बना रखे हैं जिन्हें आप मेरी प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल RG Studio को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य ऑन कर लें और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।